अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं फिर से एक न्यू प्रोडक्ट जो है आपसे शेयर करना चाहूँगी, जो कि Oriflame की न्यू लॉन्च हुई है। तो स्टार्ट करने से पहले आपको हर बार जो वीडियो में बताती हूँ कि जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो ये कैसी लगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये कहेंगे कि इसके इसका एक बहुत ज़्यादा बड़ा सेट होता है, जिसमें थ्री जो है इसके ये सेट है और इसके अलावा जो है इसके अलावा सोप होता है और शावर जेल आता है और बॉडी लोशन आता है। तो ये है face cream, mask plus scrub और ये है फेस वॉश, ठीक है। और इसके अलावा जो बाकी आपको बताया, तो ये पूरा एक सेट होता है। तो मैंने ये तीन जो है चीज़ें मंगवाई जो कि मुझे इसकी ज़रूरत थी और इसका मैंने रिज़ल्ट चेक किया, इसका बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से भी शेयर करूं कि ये किस लिए यूज़ होता है और ये किस स्किन के लिए होता है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। इस फेस वॉश का नेम है Glow Essentials, जो कि न्यू प्रोडक्ट लॉन्च हुई है Oriflame में, जो कि बहुत ही बेस्ट है with vitamin E and B three के साथ, ठीक है। और ऑल स्किन टाइप के लिए है, जिसकी स्किन ऑयली है, जिसकी स्किन नॉर्मल है या जिसकी स्किन ड्राई है उसके लिए भी बेस्ट है। इन ये ऑल स्किन टाइप के लिए है। और इसके बाद इसका मैं डेमो देना चाहूँगी हैंड पे। सबसे पहले हम फेस वॉश का यू कर, मैं करना दिखाऊंगी करके कि इसको किस तरह से आपने अप्लाई करना है अपने फेस पे। ये मैंने थोड़ा सा लिया फेस वॉश, यानी cleanser भी कह सकते इसको। हमने इस तरह से इसको सर्कुलर मोशन में मसाज करना है अपने पूरे फेस पे और उसके बाद आपने इसको वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद फिर दूसरा फिर मा, फे, मास्क प्लस स्क्रब यूज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपने अपने फेस पे वॉश इस तरह से लगा के मसाज करके और शावर लेना है। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा, मैंने इसको पानी से वॉश किया है। वॉश करने के बाद आपने इसको क्लीन करना है अपने फेस को, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। क्लीन करने के बाद आपने इसका स्क्रब प्लस मास्क लेना है, ठीक है। इसको क्लीन किया हमने पूरे हैंड को, यानी आपने अपने फेस पे इसको अप्लाई करना है। उसके बाद आपने इसको, यानी कि फेस वॉश जिस तरह आप यूज़ करते हैं ना, उसको आपने फेस वॉश यूज़ यूज़ किया। रेगुलर रेगुलर यूज़ पे आपने ये करना है, फेस वॉश का यूज़ करना और उसके बाद आपने ये Face Cream का यूज़ करना है, जिसमें S P F ten include है, जो कि बहुत ज़्यादा बेस्ट है। जिसकी स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज होती है, ये बहुत ज़्यादा कलर जो है डल हो गया है, समर सीज़न जो कि आजकल चल रहा है और उस वजह से बहुत ज़्यादा स्किन की बुरी हालत है, तो उसके लिहाज से जो पूरा सेट है ये बहुत ज़्यादा बेस्ट है। इसके बाद आपने ये करना है स्क्रबिंग, यानी मास्क प्लस स्क्रब इसमें ऐड है।
ये टू इन वन है, ठीक है, mask plus scrub with vitamin E and B3 के साथ। तो हम इसका भी यूज़ करेंगे। इसके बाद हमने फेस वॉश लिया, उसके बाद हमने इसका करेंगे यूज़। इतना सा हमने लिया। इसमें बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, जैसे स्क्रबिंग में होते हैं। ये देखो आपको शो हो रहा होगा। और इसको हमने इसका मसाज करना है। पंद्रह पाँच से दस मिनट तक आपने फिर इसका मसाज करना है अपने पूरे फेस पे, नेक पे, ठीक है। बहुत अच्छे से आपने इसका मसाज करना है। मसाज करने के बाद आपने इसको भी पाँच से दस मिनट तक छोड़ देना है। मसाज करके आपने इसको पाँच से दस मिनट तक छोड़ देना अपने फेस पे, तब जब तक ड्राई होने जाए, क्योंकि इसमें मास्क प्लस स्क्रब दोनों ऐड है। तो स्क्रब भी ऐड है, तो इसलिए आप इसको ज़ोर से अपने फेस पे अप्लाई नहीं करेंगे। आप बिल्कुल लाइट सॉफ्ट हैंड से आप अपने फेस पे अप्लाई करेंगे आस्ता से, क्योंकि इसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, तो कहीं रैश ना हो जाए आपके फेस पे, ठीक है। तो इसको ऐसे करके अप्लाई करके आपने इसको दस मिनट तक छोड़ देना है, ठीक है, ताकि ड्राई हो। तो लाइट नहीं थी, लाइट की वजह से कुछ नज़र नहीं आ रहा, स्लो आ रहा है नज़र, बहुत कम आ रहा है। अच्छा ठीक है, ये मैंने इसको अब वॉश करने लगी हूँ। इसको भी स्क्रब प्लस मास्क जो यूज़ किया मैंने, अब उसको अपने हाथों से उतारने लगी हूँ, ठीक है। आपने इसको भी अच्छे से क्लीन करना है, फेस को पूरे से क्लीन करके लास्ट पे आपने सब सब के बाद आपने लास्ट पे क्या करना है जी, अपने हैंड पे Face cream का यूज़ करना है, सॉरी अपने फेस पे, ठीक है। फेस पे आपने इसको अप्लाई कर देना है क्रीम को। इसकी फ्रेगनेंस बहुत ज़्यादा उसमें, बहुत ज़्यादा। और इनकी जो प्रोडक्ट होती है, आप उसकी क्वांटिटी जो होती है ना, आपको बहुत ज़्यादा बहुत ही कम में लेनी होती है। इसकी क्वांटिटी का बहुत कम यूज़ करना होता है, ठीक है। ये ज़्यादा यूज़ नहीं होता, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पे इतना सा लिया, ठीक है। आप भी अपने फेस पे डॉट की तरह चारों तरफ लगा के दोनों चीक्स पे, फोरहेड पे और चिन पे लगा के आपने इसको पूरे से मसाज करना अपने फेस पे। आप इसको डे में भी यूज़ कर सकते हैं क्रीम को, आप इसको नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यूज़ करने, ये क्रीम है, क्रीम को लगा के छोड़ दें, ठीक है। नाइट में लगा के छोड़ दें कि सुबह इससे, इसी cleanser से आपने वॉश कर लेना अपना फेस, तो आप इसका जो रिज़ल्ट है आपको वन वीक तक नज़र आना शुरू हो जाएगा कि इसका क्या रिज़ल्ट है। बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट है, इतनी ज़्यादा इससे स्किन ग्लो करना शुरू हो जाती है। कोई फेस जो होता है, फेस पे रैश नहीं होती या कोई साइड इफ़ेक्ट इस प्रोडक्ट से नहीं होता। तो आप इसका जो है यूज़ लाजमी कीजिएगा और मुझे आपने लाजमी बताना है कमेंट्स में कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और इसका जो है ये फिफ्टी एम एल है, ठीक है। और जो इसका मैंने स्क्रब यूज़ किया मास्क वो है था सेवेंटी फाइव एम एल और जो इसका मैंने फेस वॉश यूज़ किया था वो था वन ट्वेंटी फाइव एम एल, ठीक है। तो आप इन तीनों प्रोडक्ट अगर आप पूरे सेट को नहीं ले सकते, इसमें जो शावर जेल भी ऐड है और इसके अलावा बॉडी लोशन भी ऐड है और सोप भी सोप भी ऐड है, ठीक है। तो अगर आप नहीं ले सकते तो आप इन तीनों चीज़ों का यूज़ कर कीजिएगा properly. Face cream plus mask plus scrub, इसको आप मंथ में दो बार यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो Face cream है और जो है फेस वॉश, इसको आप रेगुलर बेसिस पे आप यूज़ इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको, इसका रिज़ल्ट जो है बहुत जल्दी देखेंगे कि इसका क्या रिज़ल्ट है। तो आज की मेरी वीडियो यहाँ तक ख़त्म होती है। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ इंशाल्लाह मुलाकात होगी जल्दी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।